Hello everyone, this is TechCoder A.V, welcome to Java course. और आज की जो ये वीडियो है इसमें आज हम वापस से प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और क्वेश्चंस को हम सॉल्व भी क्यों कर रहे हैं, क्योंकि जो पीछे हमने पढ़ चुका है, जो स्टार्टिंग्स में हमने पढ़ा है, वो हम भूल ना जाएं, इसलिए हम हर थोड़े थोड़े टॉपिक्स के बाद प्रैक्टिस सेट्स को सॉल्व करेंगे, जिससे कि जो पुराना है, जो हमने पढ़ा है वो हम भूलें ना, ठीक है। क्योंकि आगे हमको इन सारी चीज़ों की बहुत ज़रूरत है। अगर हम इनको भूल गए, ये बेसिक्स को अगर हम भूल गए, तो आगे हम जो भी सीखेंगे उसमें हमको दिक्कत आएगी, ठीक है। इसलिए आज वापस से प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। कुछ क्वेश्चंस मैंने निकाल कर रखे हैं तो उनको हम देखेंगे कि कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब मैं क्या करता हूँ, क्लास बना लेता हूँ। सिंपली java क्लास को क्रिएट करते हैं। यहाँ पर मैं नेम प्रोवाइड करवा देता हूँ प्रैक्टिस सेट टू, ठीक है। ये क्योंकि सेट हमारा सेकंड सेट है। थोड़ा सा फॉन्ट स्टाइल को बड़ा कर लेते हैं। यहाँ पर मेन फंक्शन को बना लेता हूँ मैं। मेन फंक्शन बन के हमारा रेडी हो चुका है। अब क्वेश्चंस को दिखाता हूँ, ठीक है। क्वेश्चंस क्या है हमारे, नोटपैड पर आ जाते हैं। हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि write a Java program to compute the specific expression and print the output. हमको क्या करना है, ये वाला जो एक्सप्रेशन है इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है java के हेल्प से, ठीक है। और जो हमारा एक्सपेक्टेड आउटपुट है वो भी मैंने आपको यहाँ पर दिया हुआ है, लेकिन ये एक्सपेक्टेड है, यही आउटपुट है कि नहीं है ये हमको कोड में रन करके पता चलेगा, ठीक है। तो ये जो एक्सप्रेशन है इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। इसको मैंने कॉपी किया और मैं यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये पेस्ट क्यों किया वो मैं बताऊँगा अभी, तो इसको कमेंट आउट कर देते हैं। अब ये क्वेश्चन हमारा वन है, तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ आंसर नंबर वन, ठीक है। नीचे आते हैं, ये हमारी वैल्यू हो गई। अब ये जो इनपुट हम लेने वाले नहीं है, ठीक है, इनपुट हम लेंगे नहीं। अब आपने अभी तक हम क्या कर रहे थे, हमेशा हम इंट बनाते थे, int sum is equals to, फिर उसके अंदर हम यहाँ पर पूरी वैल्यू को देते थे, ठीक है। बट अगर आपको ऐसे सॉल्व नहीं करना है तो आपके पास एक और मेथड होता है सॉल्व करने का, ठीक है। तो उसको भी मैं बताऊंगा। तो पहले पॉइंट में वैल्यू है तो इसको हम क्या कर लेते हैं, फ्लोटिंग पॉइंट में ले लेता हूँ मैं, और ये ऊपर वाला जो एक्सप्रेशन है मैं इसको यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। इसको कर दिया क्लोज, यहाँ पर देखो आने लगा एरर, ठीक है। इसको एफ दे दो, एरर हो गया रिमूव, ठीक है। तो इस टाइप से हमको हर वैल्यू के आगे फ्लोट लगाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर ये पॉइंट वाली जो ये वैल्यू है 2.5 जो है, ये किस में है, ये क्या डेटा टाइप है इसका, डबल है, ठीक है। लेकिन हमको इसको फ्लोटिंग पॉइंट में कन्वर्ट करना था, ठीक है। तो हमने फ्लोटिंग पॉइंट में लेने के लिए हर एक वैल्यू के आगे एफ को लगा दिया, ठीक है। अब क्या करते हैं, यहाँ पर साउट कर देता हूँ। साउट करके क्या कर दूंगा, प्रिंट कर देंगे सम को। सम हमारा प्रिंट हो जाएगा। जब मैं कोड को रन करता हूँ तब आउटपुट देखते हैं कि क्या आता है।
अब आप देख सकते हो आउटपुट हमारा क्या आया, two point one three eight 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 something, ठीक है। और यहाँ पर अगर वैल्यू को मैच करें two point three eight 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 something हमारा ये आउटपुट भी आया। पर इसको एक चीज़ से और सॉल्व कर सकते थे हम, इसको अगर जैसे कमेंट आउट कर देते हैं तो सिंपली मैं अगर यहाँ पर साउट लिखता हूँ, ठीक है, साउट लिख के ये पूरी वैल्यू को मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो अब आप सोचोगे कि ये जो वैल्यू हमने एंटर करी है ये पूरी वैल्यू कॉपी होकर के हमारी यहाँ पर आ जाएगी, आउटपुट में शो होगी। तो ऐसा नहीं है, जब हम साउट में ये पूरी वैल्यू को देंगे तब हमारा जो आंसर होगा वो ही हमको मिलेगा, ये पूरी वैल्यू एग्जीक्यूट होगी, मतलब ये पूरी वैल्यू को सॉल्व करेगा, ठीक है, उसके बाद हमको आउटपुट मिलेगा, ये पूरी वैल्यू प्रिंट नहीं होगी। आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो पूरी वैल्यू है ये हमको मिल गई। जब हमने साउट में अंदर ये वैल्यू को लिखा तो हमारी ये वैल्यू आउटपुट में नहीं मिली, इसका जो सॉल्यूशन था वो हमको आउटपुट में मिला, ठीक है। तो कुछ इस पैटर्न में भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगर मैं इसको इन्वर्टेड कॉमा के अंदर दे दूँ, अगर मैं यहाँ पर डबल कोट्स में इसको रख दूँ, अब हमको ज़रूर ये जो वैल्यू है ये एज अ आउटपुट मिल जाएगी। अब आप देखो, ये देखो ये अब मिल गई, लेकिन अगर मैं यहाँ से डबल कोट को रिमूव कर दूँ तो हमको इसका सॉल्यूशन ही मिलने वाला है, ठीक है। कोड को वापस रन करते हैं, ये देखो परफेक्टली हमको जो सॉल्यूशन है वही हमको आकर के मिल चुका है, ठीक है। अब मैंने ये सभी को कमेंट आउट कर दिया, ठीक है। अब इतने जो क्वेश्चंस मैं आपको अभी करवा रहा हूँ वो क्वेश्चन सिर्फ नहीं है, एक प्रैक्टिस सेट और मैंने बनाकर रखा हुआ है, वो प्रैक्टिस सेट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर लेना और उन प्रैक्टिस सेट्स को खुद से सॉल्व करना ट्राई करना। जब आप खुद से सॉल्व करोगे उन क्वेश्चंस को तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। उन क्वेश्चन को खुद से सॉल्व करना, जो क्वेश्चंस नहीं बनता है बिल्कुल फ्री होकर के कमेंट सेक्शन में बताना, जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें मैं बता दूंगा कि कैसे क्वेश्चंस को उनको सॉल्व करना है, वो वाले क्वेश्चंस भी जो नहीं बनेंगे उनको भी सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है। तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेकिन जो प्रैक्टिस सेट मैं दूंगा उसको ज़रूर सॉल्व करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये बोलता है हमारा कि write a Java program to check whether Java is installed on your computer और नॉट। अब हमको चेक करना है हमारे इंटेलिजे आइडिया पर कुछ कोड लिखकर, कुछ कोड लिखेंगे हम इंटेलिजे आइडिया पर, और उस कोड को जब हम रन करेंगे तो हमारा जो जावा कोड है वो बताएगा कि जावा इंस्टॉल्ड है कि नहीं। तो आउटपुट किस टाइप से मिलेगा कि रन टाइम वर्जन हमको क्या है, वर्जन कौन सा इंस्टॉल्ड है, ठीक है, लोकेशन क्या है, ये सारी चीज़ें जो है सारी डिटेल्स, यूआरएल वगैरह सब कुछ हमको पाथ मिलेगा, ठीक है, हमारे कोड में। तो वो कैसे करेंगे वो देखते हैं। इसको मिनिमाइज़ करता हूँ मैं, यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर मैं देता हूँ आंसर नंबर टू, ठीक है, ये आंसर नंबर टू है हमारा। नीचे स्पेस बना लेते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर साउट लिखना होगा, साउट लिखते हैं। फिर यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले हमको क्या निकालना है, जावा का वर्जन निकालना है। तो जावा का वर्जन निकालते हैं, तो मैं क्या करता हूँ, इसको ना कॉपी करूँगा मैं यहाँ से।
मैंने इस पूरे को यहाँ से कॉपी किया और मैं यहाँ पर करने वाला हूँ पेस्ट, ठीक है, क्योंकि मैं हूँ आलसी तो मैं इसको करूँगा यहाँ से पेस्ट, इसको किया कमेंट आउट, ठीक है। यहाँ पर अब क्या करना है, यहाँ पर साउट के अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमा दूंगा। सबसे पहले हमको निकालना है जावा का वर्जन कौन सा है, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ जावा वर्जन, ठीक है, स्पेस दिया, यहाँ पर प्लस का साइन लगाते हैं। अब यहाँ पर मैं लिखूँगा सिस्टम, जैसे ही मैंने यहाँ पर सिस्टम दिया, अब करूँगा गेट प्रॉपर्टीज़, ठीक है, गेट प्रॉपर्टी किया। अब इसके अंदर डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वापस से जावा डॉट वर्जन दे दूंगा, जावा डॉट वर्जन देना है हमको, वी स्मॉल रहेगा, ठीक है, वर्जन का वी जो रहेगा वो स्मॉल रहेगा। उसके बाद अब हमारा जो जावा का वर्जन है वो हमको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं वापस इसको कॉपी करता हूँ, पेस्ट पेस्ट पेस्ट, ठीक है, ये चीज़ हो गई। यहाँ पर अब क्या निकालना है मेरे को, जावा का वर्जन निकाल लिया, फिर run Java run time version निकालना है, तो इसको किया कॉपी और यहाँ पर करता हूँ पेस्ट, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब प्रॉपर्टीज़ के अंदर क्या आ जाएगा हमारा जावा रन टाइम वर्जन, ठीक है। तो कैसे लिखेंगे इसको, इसको लिखना पड़ेगा हमको Java dot run time dot version, ठीक है, जावा रन टाइम डॉट वर्जन, ये हो गया। अब इसके बाद हमको क्या निकालना है, हमको जावा होम निकालना है। तो इसको कैसे करेंगे, इसको मैं सिंपली कॉपी करता हूँ, यहाँ पर किया मैंने पेस्ट, ठीक है। अब इसको निकालने के लिए भी सेम चीज़ हमको करना होगी, क्या, जावा डॉट होम। तो मैं क्या करता हूँ, वर्जन रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पर देता हूँ होम, सिंपली मैंने यहाँ पर होम दे दिया। इसके बाद है जावा वेंडर, ठीक है, तो इसको यहाँ से कॉपी किया, यहाँ पर कर दिया पेस्ट, ये हो गया। और इसके बाद हमको जावा वेंडर के लिए क्या करना पड़ेगा, जावा डॉट वेंडर, सिंपली यहाँ पर डॉट, सिंपली यहाँ पर नेम प्रोवाइड करवा दिया। इसके बाद हमको क्या निकाल कर देना है, जावा वेंडर यूआरएल। तो उसके लिए क्या सेम एज इट इज़ रहेगा, इसको यहाँ पर चेंज कर देते हैं, यहाँ पर भी चेंज कर दिया, जावा डॉट वेंडर कर देते हैं और यहाँ पर कर देंगे डॉट यूआरएल। यूआरएल जो होगा वो कैपिटल में नहीं होगा, सब कुछ स्मॉल में आएगा, ठीक है। यहाँ तक कि वन सेकेंड, हमने जावा का जे जो है वो भी कैपिटल ले लिया है, हमको यहाँ पर चेंज करके जावा का जे जो है वो भी स्मॉल लेना होगा। यहाँ पर कोई भी कैपिटल लेटर का यूज़ नहीं करना है, कैपिटल लेटर का अगर यूज़ करेंगे तो एरर शो होगा। ओके, अब इसके बाद हमारे पास लास्ट ऑप्शन क्या है, Java dot class dot path. तो इसको भी यहाँ से किया मैंने कॉपी और यहाँ पर फिर से बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करते हैं, पहले तो इसको कंट्रोल डी कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पर कर देते हैं जावा वेंडर की जगह पर Java class dot path. Same चीज़ यहाँ पर भी कर देंगे, यहाँ पर जे स्मॉल, ये क्यों आ गया, ये तुम जाओ, यहाँ पर Java dot class dot path हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब जब मैं इसको कोड को रन करूँगा तब हमारे पास कुछ एरर नहीं आना चाहिए।
क्लास रन होना शुरू हो गई है। यहाँ पर जो हमारी वैल्यूज़ है वो नल आ गई। क्यों नल आ गई भाई, ऐसा क्यों हुआ? ये नल क्यों आई है? क्योंकि हमने यहाँ डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर पहले स्पेस दे के रखा है। हमको यहाँ पर स्पेस रिक्वायर नहीं होती, हमको स्पेस नहीं देना होता है, ठीक है। दूसरी गलती हमने क्या करी, यहाँ वेंडर में हमने यहाँ पर ई लगा दिया, हमको ओ लेना है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इसको लेना है और स्पेसिंग को कम कर देता हूँ मैं, यहाँ से स्पेस को रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। जैसे ही मैं स्पेस को रिमूव करूँगा आप देखना यहाँ पर सभी वैल्यूज़ हमारी बिल्कुल परफेक्टली आ जाएंगी। यहाँ पर मैं लेता हूँ स्लैश एन, ठीक है, यहाँ पर ये ले लिया। उसके बाद यहाँ पर प्लस का साइन यूज़ करके मैं लेता हूँ स्लैश एन, यहाँ पर डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ले लेते हैं स्लैश एन, ठीक है। ये चीज़ हो गई। अब मैं जब कोड को रन करूँगा तो सभी वैल्यूज़ हमारी बिल्कुल परफेक्टली आ जाएंगी। ये देखो हमारा जैसा आउटपुट हमने सोचा था, हमने देखा था, सेम आउटपुट हमको यहाँ पर मिल चुका है, ठीक है। अब जैसे मेरी लोकेशन है वो भी बिल्कुल परफेक्ट आ गई है। जेडीके का वर्जन मेरा 19.0.2 है, ठीक है। रन टाइम वर्जन मेरा ये है। उसके बाद ये मेरी ऑफिशियल डायरेक्टरी जहाँ पर मैंने स्टोर करके रखा है, जहाँ पर मेरा जेडीके इंस्टॉल्ड है, तो वो पूरा परफेक्ट पाथ मेरे को यहाँ पर दिख रहा है। साथ में यहाँ पर वेंडर जो है वो भी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुँच जाओगे और जो क्लास का पाथ है वो भी मेरे को परफेक्ट यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से कुछ होते हैं, इसमें आप अपने वर्जन्स को यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से आप यहाँ पर फाइंड कर सकते हो, ठीक है। अब जो ये क्वेश्चन नंबर थ्री है और जो क्वेश्चन नंबर फोर है, ये दोनों क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है वो मैं बताता हूँ, आप कोड लिखना और कोड लिख करके सॉल्व करना, और अगर नहीं बनते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताना, मैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में इन क्वेश्चंस को भी सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर अब हमसे क्या बोला है, write a Java program to compare two numbers. हमको दो नंबर्स को कंपेयर करना है, तो पहला नंबर यूजर से इनपुट लेना, ठीक है, यूजर एंटर करेगा पहला इंटीजर भी और दूसरा इंटीजर भी, वो दोनों को कंपेयर करना कैसे, साउट में number one is greater than number two अगर है तो क्या प्रिंट होगा, ट्रू प्रिंट होगा, अगर नहीं है तो फॉल्स प्रिंट होगा। वैसे ही इक्वल इक्वल्स टू का साइन भी यूज़ करना, ग्रेटर देन एंड स्मॉलर का भी साइन यूज़ करना, smaller than and equals to का भी साइन यूज़ करना। तो इन सभी को यूज़ करके फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। अगर नहीं बनता है किसी कारण से तो बताना कमेंट सेक्शन में, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन में क्या करना है, फोर्थ क्वेश्चन में हमारे पास दो इंटीजर्स हैं, दो नंबर वैल्यू है, ठीक है। यूज़र एंटर करेगा वो दो नंबर्स को और फाइंड करना है कि वो जो दो नंबर एंटर हुए हैं वो दोनों नंबर ज़ीरो और वन के बीच में है क्या। नहीं समझ में आया? समझ में आएगा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो, ठीक है, समझ में आएगा कि ये जो नंबर एंटर हुए हैं फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर, ये दोनों नंबर्स ज़ीरो और वन के बीच में है क्या।
ज़ीरो और वन के बीच में होना चाहिए, तो डेसिमल वैल्यू भी आ सकती है, ठीक है। तो अब वो आपके ऊपर है कि फ्लोट लोगे कि डबल लोगे, क्या करोगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करना नहीं बनता है तो कमेंट सेक्शन में बताना, नेक्स्ट वीडियो में हम इसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को एंड करते हैं। हमने ये क्वेश्चंस को सॉल्व किया, कैसे देखा, और भी जो क्वेश्चंस हैं वो हम उस टाइम पे सॉल्व करेंगे। अभी क्या मैं बेसिक क्वेश्चंस उतने ज़्यादा नहीं होते, अभी एडिशन सब्सट्रैक्शन बार बार वही वही करवाऊंगा तो वो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। जब हम स्ट्रिंग्स वाला कॉन्सेप्ट कर लेंगे, लूप कॉन्सेप्ट कर लेंगे, कंडीशंस कॉन्सेप्ट कर लेंगे, तो वहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे वहाँ पर सही क्वेश्चंस बनेंगे, ठीक है। कैसे उन क्वेश्चन को इफ एल्स की हेल्प से सॉल्व करना है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन मैंने क-, बोला ना थर्ड और फोर्थ, इसको आप कंडीशन की हेल्प से बहुत ईजिली सॉल्व कर पाओगे। इसलिए अभी क्या है, इतने ही क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। जब हम टॉपिक वाइज बढ़ते जाएंगे तो वहाँ पर क्या होगा कि वहाँ पर क्वेश्चंस हमारे ज़्यादा बन पाएंगे। जब हम कंडीशंस पे पढ़ लेंगे, लूप पर पहुँच जाएंगे। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम स्ट्रिंग को पढ़ने वाले हैं, फिर मेथड्स पढ़ेंगे स्ट्रिंग के, तो वहाँ पर क्वेश्चंस होंगे वो सही क्वेश्चंस वहाँ पर बन पाएंगे। तो हम आगे आने वाली वीडियोस में और भी सॉल्व करेंगे। अभी आप इन दोनों को सॉल्व करना, थर्ड एंड फोर्थ को, और जो एक प्रैक्टिस सेट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा उसको भी सॉल्व करना, ठीक है। नहीं बनता है कमेंट सेक्शन में बताना, नहीं बन रहा है, हम आगे सॉल्व करेंगे, ठीक है। और अगर चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, और वीडियो अच्छी लगी है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। मिलते हैं अब हमारी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए stay tune, stay safe, bye bye.